नमस्कार, रोजगार अड्डा यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। यदि आप घर बैठे काम करना चाहते हैं तो यहाँ पर आप सभी के लिए बहुत अच्छा मौका है। घर बैठे आप मसाला पैकिंग का काम कर सकते हैं। जैसे ये ड्राई फ्रूट पैकिंग है, मसाला पैकिंग है, इस काम को आप घर बैठे कर सकते हैं। अगर आप सच में घर बैठे कोई काम लेना चाहते थे तो ये आपके लिए सबसे अच्छा मौका हो सकता है। देखिए, इस काम को लेने के लिए आपको कोई भी रजिस्ट्रेशन शुल्क वगैरह नहीं लगता है। आपको अपने जेब से एक भी रुपए का इन्वेस्ट नहीं करना पड़ेगा। कोई रजिस्ट्रेशन, कोई लाइसेंस या सर्टिफिकेट की ज़रूरत नहीं पड़ती है। बहुत सारे लोग कॉल करके आपसे इस तरह की डिमांड करते हैं, पैसे मांगते हैं, तो उन लोगों से सावधान रहिए। वो सब फर्जी व्यक्ति है जो भी घर बैठे काम दिलाने के लिए पैसे मांगते हैं, वो सभी के सभी फ्रॉड है, उससे आप सावधान रहें। तो चलिए आगे बढ़ते हैं और मैं आप लोग को बताता हूं कि कैसे आप इस काम को ले सकते हैं और कैसे आप इस काम को कर सकते हैं। देखिए, अभी जॉब की बहुत ज़्यादा मारामारी हो रही है, यानी कि लोगों को नौकरी नहीं मिल रही है। ऐसे में अगर आपको घर बैठे दस से पंद्रह हज़ार या बीस हज़ार रुपये महीना कमाने का मौका मिल रहा है तो मेरे हिसाब से तो ये काफ़ी अच्छा मौका है। इस काम मौका को आपको हाथ से नहीं जाने देना चाहिए। तो आगे वीडियो में हम आपको बताएंगे कि इसमें आपकी सैलरी कितनी मिलेगी, साथ ही काम का टाइमिंग क्या है, किस आधार पर आपको सैलरी दी जाती है और इसके लिए क्या पात्रता होनी चाहिए, यानी कि क्या-क्या चीज़ें ज़रूरी होगी अगर आप इस काम को लेना चाहते हैं तो। तो चलिए शुरू करते हैं वीडियो। उससे पहले आप लोगों से छोटा सा रिक्वेस्ट है कि रोजगार अड्डा यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और जो घंटी के निशान है उस पर क्लिक करके और नोटिफिकेशन ऑन कर लीजिए, साथ ही वीडियो को भी लाइक कर दीजिए। देखिए, अगर आप इस काम को लेना चाहते हैं और करना चाहते हैं तो बहुत ही अच्छा मौका है, आपको काम मिल जाएगी। मसाला उद्योग करके ये काम आपको मिलेगा, जिसमें कि आपको अलग-अलग मसाले, ड्राई फ्रूट, इन सब की पैकिंग करनी होगी और इसकी पैकिंग करके आपको कंपनी को रिटर्न करना है। बस आपको कच्चा माल, इस तरह के पॉलीथीन और ये कार्डबोर्ड दिए जाएंगे, आपको पैक करके इस तरह के कार्डबोर्ड में इसे लगा देना है और कंपनी वाले आकर ले जाएंगे। ठीक है, तो इस काम को आपको घर बैठे ही करना है और इसमें आपकी जो सैलरी मिलेगी वो आपको पर पेज के हिसाब से, इस पेज में आप देख सकते हैं बीस जो है, ये आप देख सकते हैं कि यहाँ पर पंद्रह जो है लगाए जाते हैं, तो पंद्रह के आपको पंद्रह रुपये मिलेंगे, यानी कि एक पैकेट पैक करने का आपको एक रुपये मिलता है। एक इस तरह से जो छल्ला है इसको पूरा बनाने में जो है एक कार्डबोर्ड में पूरा सेट करके आपको पंद्रह रुपये पड़ेंगे। तो अगर आप डेली के पच्चीस भी कर ले, तीस भी कर लेते हैं तो भी आप पंद्रह हज़ार रुपये तक महीने का कमा सकते हैं। अगर आप ज़्यादा करते हैं, इस तरह से एक सौ कर लेते हैं तो आप पैंतालीस हज़ार रुपये भी महीने का कमा सकते हैं। तो ये टोटल आपके ऊपर डिपेंड करता है कि आप <clears throat> किस तरह से इस काम को करते हैं और कितना काम करेंगे उतना ही ज़्यादा पैसा बनेगा। इसमें ऐसा कोई सिस्टम नहीं है कि आप का महीना फिक्स है, आप जितना काम करो। इसमें आप ज़्यादा भी कमा सकते हैं, कम भी कमा सकते हैं। ये टोटल आपके काम के ऊपर डिपेंड करेगा कि कितना देर आप काम करते हैं, इस पर निर्भर करता है।
तो अगर आप वास्तव में इस काम को लेने चाहते हैं तो नीचे आपको डिस्क्रिप्शन में एक लिंक मिलेगा, तो वहाँ पर से क्लिक करके आप उस वेबसाइट पर जाएंगे और वहाँ पर आपको Mobile Number मिल जाएगा। वहाँ पर आपको कुछ नहीं करना है, आपको Mobile Number दिख जाएगा, वहाँ से आप अपना Mobile Number लेकर संपर्क कर सकते हैं। वैसे मैं आपको वीडियो में भी Mobile Number दे देता हूँ एक, लेकिन वीडियो में Mobile Number देने के बाद क्या होता है कि आप कभी बाद में वीडियो देखेंगे तो आपको ये Mobile Number जो है हो सकता है कॉल ना लग रहा हो, तो आप अगर वेबसाइट पर रहेंगे तो लेटेस्ट जो Mobile Number होगा वो अपडेट रहेगा और वहाँ से आप Mobile Number लेकर जो है काम को ले सकते हैं। तो आप लोग अगर काम करने के लिए इंटरेस्टेड है तो वीडियो को लाइक करिए और जल्दी से इस नंबर पर संपर्क कीजिए। मिलते हैं आप लोगों से नेक्स्ट वीडियो में।